चलिए देखते हैं क्या क्वेश्चन है। फंक्शन पे बेस्ड क्वेश्चन है और फंक्शन पे बेस्ड डोमेन और रेंज के कभी भी क्वेश्चन आए तो ऑप्शन बहुत हेल्प करता है। जैसे कि इस क्वेश्चन में बोला है the domain of the function, इस फंक्शन की डोमेन बताना है। फंक्शन डोमेन या रेंज हमेशा सुनते हैं हमें लगता है बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, जबकि मैं बोलूंगा कॉम्पिटेटिव क्वेश्चन ईजीएस्ट है। कैसे कि इसमें दो बातें, सबसे पहले तो log का जो बेस होता है वो कभी निगेटिव नहीं हो सकता और नॉन वन भी नहीं हो सकता, यानी थ्री प्लस एक्स को पहले तो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए और x की वैल्यू माइनस टू नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब x को ग्रेटर देन माइनस थ्री होना चाहिए, माइनस थ्री नहीं हो सकता तो माइनस थ्री इन दो ऑप्शन में इसको कट करिए। और ऑप्शन ए को अगर ध्यान दें तो माइनस थ्री से माइनस वन के बीच में माइनस टू भी आता है जो कि सेटिस्फाई नहीं करेगा, तो ऑप्शन ए भी नहीं है। तो जब भी डोमेन रेंज के या फंक्शन के क्वेश्चन आए तो ऑप्शन बहुत हेल्प करेंगे। तो अब अगर आप ध्यान दें तो आपके पास एक ही ऑप्शन बचता है वो सी, और इसमें देखिए माइनस टू को छोड़ा भी गया है। इसके अलावा ऊपर भी एक कंसेप्ट है कि इसको भी ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए था, तो x minus one x plus one, but क्योंकि आपने हेल्प ले ली ऑप्शंस की, लॉजिक की, तो आपने बहुत इजीली कर लिया। यानी वन के बाद तो है ही, पर यहां पर माइनस वन से माइनस इंफिनिटी तक हो सकता है, पर आपकी मजबूरी है कि आप माइनस थ्री से नीचे नहीं जा सकते और बीच का माइनस टू छोड़ना था। तो अगर आप थोड़े भी लॉजिकल तरीके से कर रहे हैं तो आप क्वेश्चन को बहुत इजीली हैंडल कर सकते हैं।